Hello everyone, welcome back to Edumathsmentor. तो स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार आपके अपने चैनल पे। तो जैसा कि आपको पता है, हम न्यूमेरिकल्स डिस्कस कर रहे हैं लास्ट थ्री टू फोर लेक्चर्स से Classical Mechanics के, और ये यूनिट हमारी ख़त्म होने वाली है जस्ट वन और टू मोर न्यूमेरिकल्स के अंदर, ठीक है। जस्ट ये वाली वीडियो और इससे नेक्स्ट वीडियो में मैं दो न्यूमेरिकल्स और डिस्कस करूँगा और हम इस यूनिट को फिनिश कर देंगे। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर आप पीछे तक की वीडियो देखें तो उनमें बेसिक्स का जो हमने सारा रीड कर लिया है। तो अगर आप डायरेक्ट इस वीडियो पे आए हैं तो प्लीज़ आप कंप्लीट प्लेलिस्ट को विजिट कीजिए, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है। कंप्लीट वीडियो से I think आपके सारे बेसिक्स अबाउट the मतलब जो भी टॉपिक है, टॉपिक के कंसेप्ट्स आपके बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होंगे, ठीक है। सो, अगर आपको लेक्चर अच्छे लगे तो आप प्लीज़ वीडियोज़ को लाइक करना एंड कमेंट करना अगर आपकी हेल्प हो रही है इन लेक्चर से। एंड ऑब्वियसली मैंने फर्स्ट लेक्चर में भी बोला था कि मैं ये lectures exam point of view से बना रहा हूँ कि भी एग्ज़ाम्स के अंदर जैसे भी मास्टर्स के बच्चे होते हैं, अपने ग्रेजुएशन के बच्चे होते हैं, एग्ज़ाम टाइम में पढ़ते हैं, ठीक है ना। तो एग्ज़ाम टाइम में उनको कोई फिर डाटा नहीं मिल पाता कहीं से भी, तो <clears throat> उनकी हेल्प के लिए जस्ट ये लेक्चर्स मैं बना रहा हूँ, ठीक है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना ज़्यादा देरी किए हुए लेक्चर को। सो नेक्स्ट न्यूमेरिकल जो हमारा है, square of side A has particles of masses m, 2m, 3m and 4m at its vertices। तो मैंने generally A B C D square consider कर लिया, कंस्ट्रक्शन वर्क है, ठीक है। और ए पे मान लिया m मास का पार्टिकल, बी पे है जो वो 2m, सी पे है उसका 3m and D पे है उसका 4m, जैसा कि इसने दे रखा है, ठीक है। नेक्स्ट हमें करना क्या है, show that the principal moments of inertia, यानी कि Moment of Inertia निकालना है अबाउट principle Axis, ठीक है। Principal Moment of Inertia लिख रखा है at the centre of the square, square के सेंटर पे, यानी कि जी के ऊपर हमें क्या निकालना है, principal moment of inertia show करने हैं, जो कि कितने आएंगे, two M A square, three M A square and five M A square, ठीक है। Also find the direction of the principal axis, और हमें प्रिंसिपल एक्सिस की डायरेक्शन भी फाइंड आउट करनी है। तो आपको दिख रहा होगा कि प्रिंसिपल एक्सिस कौन सी आने वाली है। जनरली मैंने स्क्वायर ड्रॉ कर लिया पहले तो सिंपल, ठीक है, फिर कार्टेशियन को कोऑर्डिनेट सिस्टम ड्रॉ कर लिया जी के अबाउट, ठीक है, जी को सेंट्रोइड मान के या फिर बोलो ओरिजिन मान के, ये एक्स एक्सिस होगी अपनी, ये वाई एक्सिस होगी, ठीक है। फिर जो है पहले तो हमें अब प्रिंसिपल एक्सिस की डायरेक्शन निकालनी है, तभी हम प्रिंसिपल एक्सिस ड्रॉ कर पाएंगे। बट मैंने लास्ट तक इसको सोल्व कर रखा है, इसलिए मैंने यहीं पे प्रिंसिपल एक्सिस ड्रॉ कर दी, ठीक है। तो आपको पता है प्रिंसिपल एक्सिस का पता हम कैसे करते थे कि भाई वो कितने हैं, जैसे यहाँ पे भी लास्ट में भी मैंने इसका एक और फिगर बना रखा है, ठीक है। सो देखिए आपको पता है कि हम प्रिंसिपल एक्सिस की डायरेक्शन का पता किस फॉर्मूले से करते थे। हमने coplanar Distribution नाम से आर्टिकल रीड किया था, ठीक है। उसके अंदर हमारे पास फर्स्ट में एक फॉर्मूला आया था टेंजेंट टू एफ करके, that is tangent two F equals to, sorry tangent two alpha equals to two F upon B minus A. देखिए मैं आपको लेके चलता हूँ उसके ऊपर, जहाँ पे हमें उस एंगल का पता चल जाता था जिस एंगल के साथ that here alpha, ठीक है ना, tangent two L two alpha equals to two F upon B minus A. इस एंगल अल्फा से हमें ये पता चल जाता है कि हमारी जो प्रिंसिपल एक्सिस है ना वो कितने एंगल के साथ इंक्लाइंड है, ठीक है ना, जी के साथ। तो वो कितने एंगल के साथ इंक्लाइंड होती है, अल्फा के साथ। और अगर हमें इस अल्फा का पता चल जाए तो हमें डायरेक्शन पता चल जाएगी किसकी, प्रिंसिपल एक्सिस की। तो फर्स्ट ऑफ ऑल चलिए अपन पता करते हैं कि डायरेक्शन क्या है। Also find the direction of the principal axis. तो हम पता करते हैं कि हमारे प्रिंसिपल एक्सिस जो आने वाली हो किस डायरेक्शन में आने वाली है, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है हम इस फॉर्मूले का यूज़ करेंगे coplanar Distribution में जो हमने पढ़ा था, tangent two alpha equals to two F upon B minus A. और इसके लिए हम किस किस की नीड होगी, एफ की, that is product of inertia की टर्म है, ये आपको पता है, ठीक है ना, about G X and G Y बोलूँ यहाँ पे, ठीक है, यानी कि about X and Y. And this is B and this is A. B is moment of inertia. Standard notations वाला जो आर्टिकल हमने स्टार्टिंग में किया था, वही जो कैपिटल बी होता है वो क्या होता है, moment of inertia about Y axis, ठीक है, और ए क्या होता है, moment of inertia about X axis. So these are the <clears throat> requirements जो हमें चाहिए अपने टेंजेंट टू अल्फा में पुट करने के लिए, ठीक है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं बारी बारी, हम अब इन तीनों वैल्यूज़ को निकालेंगे, ए बी और एफ को, ठीक है। सो देखिए सबसे पहले मैंने क्या बोल रखा है, जो ए जो होता है ना वो क्या होता है अपना moment of inertia of the system about G X, यानी कि एक्स एक्सिस के अबाउट होता है, ठीक है ना। तो जो जो पार्टिकल्स आपके रखे हैं, सिस्टम कितना है, चार मास है इसकी, चार वर्टेक्स पे मास रखा हुआ है, ठीक है ना। तो सिस्टम का moment of inertia कैसे निकल जाएगा, सभी का सम करते हैं ना, स्टार्टिंग स्टार्टिंग में जो moment of inertia निकालना सीखा था तो फॉर्मूला भी पता किया था, summation M I R I का स्क्वायर, मतलब ये सारे आपके M I stand for one two, मतलब जो सारे मास है जितने भी, ठीक है ना। तो जो moment of inertia क्या होता है वो आपका moment of inertia M into distance का स्क्वायर, परपेंडिकुलर डिस्टेंस का स्क्वायर, ठीक है। सो चलिए पता करते हैं, ए पॉइंट के ऊपर मास कितना रखा है, एम, ठीक है। सो ए से लेके किसके अबाउट निकाल रहे हैं हम, जी एक्स के अबाउट। तो जी एक्स के अबाउट निकालना है तो ये आपकी वो लाइन होगी, ठीक है ना, जी एक्स, और ए पे आपका पार्टिकल रखा है तो पार्टिकल से परपेंडिकुलर डिस्टेंस डाल देते हैं हम, ठीक है ना। अब अब ये डिस्टेंस कितनी है, ए बाई टू। ये मैंने इसको आपको बताया, हमने इसको क्या मान लिया, कोऑर्डिनेट सिस्टम। तो कंप्लीट स्क्वायर की डिस्टेंस उसने हमें दे रखी है, साइड कितनी है स्क्वायर की, ए, ठीक है ना। कंप्लीट की डिस्टेंस ए है तो ओरिजिन के रिस्पेक्ट में नीचे कितनी रह जाएगी, ए बाई टू, और ऊपर भी कितनी रह जाएगी, ए बाई टू। और सेम यार इधर कितनी आ जाएगी, ए बाई टू, और ये भी कितनी हो जाएगी, ए बाई टू। यानी कि मैंने इसको A by two, A by two और ये कोऑर्डिनेट मान के, ठीक है, सभी के हमने कोऑर्डिनेट्स लिख दिए, यानी कि इसको ओरिजिन मान के, ठीक है। तो सभी के कोऑर्डिनेट्स आप लिख सकते हो। इसके कितने हो जाएंगे, minus A by two, because ये ओरिजिन से इधर की साइड है, लेफ्ट साइड, ठीक है ना। तो एक्स एक्सिस वाला कोऑर्डिनेट नेगेटिव और ऊपर की साइड है तो वाई वाला पॉजिटिव। तो ऐसे ही आप चारों कोऑर्डिनेट्स को लिख सकते हो। ये थर्ड क्वाड्रेंट में हो जाएगा, सारे नेगेटिव, दोनों नेगेटिव, ठीक है। ये फोर्थ क्वाड्रेंट में, ये फर्स्ट में।
सो ऐसे हमने इनके कोऑर्डिनेट्स लिख दिए सभी वर्टिसेस के। सो, अब हम पता करते हैं कि ए पे जो मास रखा है उसका moment of inertia कितना आएगा। So mass into perpendicular distance. अब ये यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस जी एक्स तक की डिस्टेंस कितनी है, ए बाई टू, तो m into A by two का स्क्वायर, ये देखिए m into A by two का स्क्वायर। फिर second second mass two m into perpendicular distance, G x तक की परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ये भी ए बाई टू है ये, ठीक है, तो two m into A by two का स्क्वायर। नेक्स्ट वन ये मास है three m into perpendicular distance, three m से लेके जी एक्स तक की परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी है, माइनस ए बाई टू, ठीक है, डिस्टेंस तो ए बाई टू ही है, ठीक है ना, तो हम कोऑर्डिनेट यूज़ कर रहे हैं, वैसे आप ए बाई टू लिख सकते थे क्योंकि हमें डिस्टेंस चाहिए होती है, ठीक है। So three m into minus A by two का square. Same four m particle है, फोर एम की डिस्टेंस जी एक्स है, तो जी एक्स तक की डिस्टेंस, ये वाली डिस्टेंस कितनी है, डी की, डी पॉइंट की, ठीक है ना। सो ये भी ऑल्सो ए बाई टू, तो four m into minus A by two का होल स्क्वायर। जब इसको हम सम करेंगे, कैलकुलेट करेंगे, सो ए हमारे पास क्या आ जाएगा, A square by four common आ जाएगा सभी में से, ये मासेस हम ऐड कर देंगे समेशन एम, ठीक है ना, तो ये कितना आ जाएगा अपने पास ten by four m square, और ये कितना आ जाएगा five by two m A square. ये हमारे पास ए आ चुका। ऐसे ही हम बी फाइंड आउट करेंगे। अब बी क्या होता है, moment of inertia about G Y, G Y के अबाउट moment of inertia होता है, तो सेम वही काम करेंगे। ए का अगर निकालेंगे तो ए से लेके ये वाली परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है, इसका स्क्वायर। अब बी पे निकालेंगे तो बी से लेके ये वाली परपेंडिकुलर डिस्टेंस, सी का निकालेंगे तो सी से लेके ये वाली परपेंडिकुलर डिस्टेंस, और डी का निकालेंगे तो डी से लेके जी वाई तक की परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये वाली। इनका क्या कर देंगे स्क्वायर बारी बारी, और सभी को क्या कर देंगे ऐड। तो सिमिलरली यही वर्क मैंने इसमें कर रखा है, m into minus A by two का स्क्वायर, क्योंकि उसकी कोऑर्डिनेट तो वो माइनस ए बाई टू, देखिए एम से यहाँ से डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, ये वाला coordinate minus A by two है ना ये, ठीक है, बट डिस्टेंस है तो आप ए बाई टू भी ले सकते थे, जैसे कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बोला, ठीक है। So m into A by two का square, two m into this and three m into this and four m into this का स्क्वायर, ये सारे डिस्टेंसेज हैं, ठीक है ना, सभी पॉइंट्स के रिस्पेक्ट में। सो, ये भी अपना कितना आ जाएगा five by two m A square. I think आपको समझ आ रहा होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, या फिर मैं कोई गलती कर रहा हूँ तो आप उसको कमेंट बॉक्स में हाईलाइट कर सकते हैं, ताकि और कोई जब वो वीडियो देखे तो वो गलती ना करे। हम उस कमेंट को पिन कर देंगे, ठीक है, ताकि सभी आएँ और उसको जो गलती है वीडियो के अंदर या फिर पीडीएफ के अंदर वो सभी को पता चल जाए, कोई गलत नॉलेज ना लेके जाने पाए, ठीक है ना, क्योंकि जहर चाहे थोड़ा सा हो जहर होता है, ठीक है ना, यानी कि गलत नॉलेज है वो खतरनाक है, कहीं पे भी कुछ भी मतलब दिक्कत हो सकती है आपको, ठीक है। सो प्लीज़ अगर किसी को मिलती है तो वो हाईलाइट करके जाए। सो now हमें एफ फाइंड आउट करना है, जैसा कि हमने बोला था स्टार्टिंग में हम ए फाइंड आउट करेंगे, बी फाइंड आउट करेंगे एंड एफ फाइंड आउट करेंगे for our formula tangent to alpha equal to this. So हम अब एफ फाइंड आउट करेंगे, that is product of inertia of the system with respect to x and y. वहाँ पे हम O x and O y लिखते थे, अब यहाँ पे ओरिजिन का नाम जी है तो जी एक्स एंड जी वाई। अब ये क्या होता है, समेशन एम एक्स वाई, है ना, फॉर्मूला स्टार्टिंग में क्या था, जब एफ निकालना होता है, देखो तीन स्टैंडर्ड नोटेशन थी, डी ई एफ। डी क्या होता था, अबाउट मतलब स्टार्टिंग स्टार्टिंग वाले में एक्स छोड़ देंगे तो वो होता था समेशन एम वाई जेड, फिर बीच वाला क्या होता था उसमें वाई छोड़ देंगे ई ई के अंदर समेशन एम एक्स जेड, और ये क्या होता था समेशन एम एक्स वाई, अपना एफ जो होता था, ठीक है। So summation M X Y यानी कि मास इनटू में डिस्टेंस फ्रॉम एक्स और इनटू में distance from Y and this is M mass, और उन सभी का क्या करना फिर सम। सो ए पार्टिकल कहाँ पे रखा आप, ए पार्टिकल ये रहा, ए पार्टिकल की डिस्टेंस कहाँ से, वाई से, और ए पार्टिकल की डिस्टेंस कहाँ से, एक्स से, इनका क्या कर देंगे प्रोडक्ट। तो एक तो क्या हो जाएगा देखो, this is m minus a by two into a by two and this is 2m a by two into a by two and this is 3m a by two into minus a by two and this is 4m minus a by two into minus a by two. तो ये सारा सम अप होके क्या आ जाएगा minus m square by four. सारे पार्टिकल्स की डिस्टेंस एक बार तो एक्स एक्सिस देखनी, एक बार वाई एक्सिस है, ये सारा यही फॉर्मूला है, summation M X Y M X Y M X Y M X Y mass X Y mass into X और वाई, और सभी का सम कर देंगे, समेशन लगा हुआ है, ठीक है। तो सभी का सम करेंगे तो अपने पास आ जाएगा M A square by two. तो आपके पास तीनों चीज़ें आ चुकी हैं, एफ बी एंड ए। अब अपने फॉर्मूले में पुट कर दीजिए टेंजेंट टू अल्फा, देखिए अल्फा बी हमने एंगल मान लिया, ठीक है, प्रिंसिपल एक्सिस के साथ जो अपनी एंगल बनाएगा कौन, जी के ऊपर, makes with the G X, यानी कि जो ओरिजिनल अपनी एक्सिस होती है कोऑर्डिनेट एक्सिस, उसके साथ अपनी प्रिंसिपल एक्सिस जितना भी एंगल बनाती है उसको हम अल्फा मान के चलते थे coplanar Distribution के अंदर। तो ये अल्फा की डिस्क्रिप्शन दे रखी है कि अल्फा क्या है, ठीक है। So tangent to alpha equals to two F upon B minus A, सभी वैल्यूज यहाँ पे पुट कर दीजिए, एफ की वैल्यू जो आपने निकाली और बी और ए की वैल्यू जो आपने निकाली। अब नीचे क्या बन रहा है जीरो और something by zero infinity. So tangent to alpha equal to infinity means यहाँ पे आपकी अल्फा की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, सॉरी एंगल की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, pi by two, because infinity कितने पे होता है tangent, tangent pi by two पे, ठीक है। So two alpha equals to pi by two and alpha we got pi by four. तो आपको पता चल गया कि जो प्रिंसिपल एक्सिस है ना वो अल्फा एंगल के साथ इंक्लाइंड होती है, ठीक है ना, किसके साथ, कोऑर्डिनेट एक्सिस के साथ, यानी कि एक्स एक्सिस के साथ। अब वो अल्फा पाई बाई फोर है, यानी कि आपकी प्रिंसिपल एक्सिस कुछ ऐसे आने वाली है। देखो ये प्रिंसिपल एक्सिस आएगी आपकी जी बी, जो कि पाई बाई फोर एंगल के साथ है, ठीक है ना, किसके साथ है, जी एक्स के साथ, यानी कि ये वाला एंगल है ना ये अल्फा होता है, और ये कितना आ गया आपका पाई बाई फोर। अब अगली एक्सिस के और उसके बीच में कितने डिग्री एंगल, नाइन्टी डिग्री का, तो ये भी वाई से कितना चली जाएगी पाई बाई फोर, कौन, ये वाली एक्सिस, और ऐसे ये भी कितना चली जाएगी पाई बाई फोर जेड से, तो ये आपके पास जी जेड आ जाएगी। तो ये आपके पास आपकी प्रिंसिपल एक्सिस आ चुकी हैं। अब आपको moment of inertia find out करना है इनके अबाउट, ठीक है ना, because देखिए चीज़ आपको क्या शो कर, शो करनी थी, पहले तो आपको क्या दिखाना था कि also find the direction of principal axis, वो आपने फाइंड आउट कर ली प्रिंसिपल एक्सिस की डायरेक्शन, ठीक है ना। अब आपको शो करना है कि जो moment of inertia आएंगे ना वो ये आएंगे two M A square, three M A square and five M A square. So ये तो सिंपल सा है बिल्कुल, क्योंकि हमने ये टर्म्स सारी फाइंड आउट कर रखी हैं कि जो प्रिंसिपल एक्सिस के अबाउट moment of inertia आता है वो कितना आता है, ए स्टार, ठीक है ना। जो प्रिंसिपल एक्सिस के अबाउट moment of inertia आता है वो क्या आता है, moment of inertia about G B निकालेंगे, ठीक है, A star. So A star equal to कितना आ जाएगा, ये हमने डिराइव कर रखा है आर्टिकल के अंदर, आप जाके देख सकते हैं वीडियो में, आपको मिल जाएगा इस वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कि प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया और moment of inertia की टर्म्स अबाउट प्रिंसिपल एक्सिस क्या क्या आई थी, ठीक है ना। और product of inertia about principal axis क्या होता है वो आप मुझे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बताएंगे, क्योंकि फिक्स होता है प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया, जो भी होता है वो आप मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बता के जाएं, ठीक है। सो moment of inertia निकालते हैं, तो ए स्टार क्या होता है आपका, A cos square alpha plus B sine square alpha minus two F sine alpha cos alpha, ठीक है। यहाँ पे अल्फा की वैल्यू पाई बाई फोर आ चुकी, तो कोस पाई बाई फोर क्या होता है वन बाई रूट टू, और वन बाई रूट टू का स्क्वायर क्या आ जाएगा वन बाई टू। तो ये तो कोस स्क्वायर अल्फा की वैल्यू वन बाई टू, और ए की वैल्यू हम निकाल चुके हैं five by two M A square, अभी अभी पीछे निकाली, बी की वैल्यू भी हमने निकाली थी, साइन स्क्वायर अल्फा भी कितना हो जाएगा one by two, minus two F की वैल्यू भी हमने निकाली थी, एफ की वैल्यू, ठीक है। साइन अल्फा और कोस अल्फा की multiply one by root two one by root two कितना बन जाएगा वन बाई टू। तो ये सारे कैलकुलेशन वर्क्स हैं, कर सकते हैं आप लोग। तो ये कितना मिल जाएगा हमें टू एम ए स्क्वायर, जो कि आपका moment of inertia है अबाउट प्रिंसिपल एक्सिस। सिमिलरली आप बी स्टार का फॉर्मूला पुट करेंगे, A sine square alpha plus B cos square alpha plus two F sine alpha cos alpha. आप जाना प्रिंसिपल एक्सिस वाली आर्टिकल में, वहाँ पे आपको मिलेगा कि moment of inertia about principal axis and product of inertia about principal axis क्या आए थे, वहाँ पे आपको ये दोनों फॉर्मूले बिल्कुल मेंशन मिलेंगे, ठीक है ना। या फिर आप coplanar Distribution वाले आर्टिकल में जा सकते हैं, वहाँ पे भी मिल जाएंगे आपको। So B star equals to A sine square alpha plus B cos square alpha plus two F sine alpha cos alpha, ठीक है। यहाँ पे भी पुट कर दीजिए ए की वैल्यू और ये सारी वैल्यूज, ठीक है ना। तो कैलकुलेशन वर्क है, यहाँ से भी आपको क्या मिल जाएगा three M A square B star की वैल्यू। तो जो जो निकालना था ना वो प्रूव होता जा रहा है। ये बोल रहा था कि सारे जो moment of inertia आएंगे ना अबाउट प्रिंसिपल एक्सिस, वो आएंगे two M A square, three M A square and five M A square, ठीक है। किसके ऊपर, सेंटर के ऊपर। आप सेंटर पे ही निकाल रहे हो, तो एक तो आपका आ चुका टू एम ए स्क्वायर, एक आ चुका आपका थ्री एम ए स्क्वायर। अब आपको पता है जो जी जेड के अबाउट निकालना है, आपने जी बी के अबाउट निकाल लिया और जो नेक्स्ट डायरेक्शन आई थी जी ए उसके अबाउट निकाल लिया, ठीक है। अब बचता है किसके अबाउट, जी जेड के अबाउट। अब जो जी जेड है ना वो दोनों के परपेंडिकुलर है, किस किस के, जी बी के और जी ए के परपेंडिकुलर, ठीक है ना। इसके जी जी बी और जी ए दोनों के परपेंडिकुलर है कौन, जी जेड। अब perpendicular Axis Theorem लगा दीजिए, क्या हो जाएगा, इन दोनों के moment of inertia के सम के equal, C star equal to A star plus B star, और ए स्टार और बी स्टार कितने आए थे, two A square sorry two M A square plus three M A square, that is five M A square. तो जो लास्ट था वो भी आपका प्रूव हो चुका है कि भी आपका moment of inertia about sorry principal axis के अबाउट कितना आएगा, किसके अबाउट निकाला था आपको, जी के अबाउट, ठीक है ना। सो, जो moment of inertia की टर्म्स थी, sorry principal moment of inertia जो थे आपके वो कितने आने थे, two M A square, three M A square and five M A square.
सो, अगर आपको कोई भी डाउट हो लेक्चर के अंदर तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज की वीडियो में ये आपका न्यूमेरिकल कंप्लीट होता है, और अगर फिर भी आपको अभी भी समझ में नहीं आया then you can ask personally, ठीक है। व्हाट्सअप कॉन्टैक्ट आपको मिल जाएगा चैनल के ऊपर, आप वहाँ पे पूछ सकते हैं, आपका डाउट डेफिनेटली दूर किया जाएगा। So thank you so much. आज के लेक्चर में इतना ही। अगर समझ आया हो अच्छे से, आपकी हेल्प हुई हो तो प्लीज़ लेक्चर को लाइक करके जाना। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत। पीडीएफ का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, हर एक लेक्चर का होता है, ठीक है। Thank you.